हाय गाइस, कैसे हैं आप सभी लोग? आई होप अच्छे होंगे। और आज के इस वीडियो में देखने वाले हैं जो भी छात्र bsc 3rd year में है उनके लिए हम देखो physics का सेकंड पेपर लेके आए हैं, ठीक है। जस्ट मोमेंट रुकेंगे, यहाँ से देखो physics का हम सेकंड पेपर लेके आए हैं, bsc 3rd year वालों के physics का सेकंड पेपर है ये। 2022 में आने वाले क्वेश्चन की बात करेंगे, आने वाले प्रश्न की बात करेंगे। देखो इन क्वेश्चनों को आप याद करके 85% प्लस लेके आओगे। मैं आपसे वादा करता हूं यहां से एक भी क्वेश्चन बाहर नहीं जाएगा। और जो क्वेश्चन मैं आपको बता रहा हूं वो क्वेश्चन उतना पढ़ लो, उसके अलावा कुछ और नहीं पढ़ना है। आप यूपी के किसी भी यूनिवर्सिटी से हैं, आपके पास गेस पेपर, नोट्स, बुक जो भी है, आज उस पर टिक लगाकर आप अच्छे तरीके से तैयारी कर लीजिए। यदि आपके पास नोट्स, बुक, गेस पेपर वगैरह नहीं है तो आप हमारे नोट्स को डाउनलोड कर सकते हैं, जिसका लिंक टेलीग्राम पर दे रखा है। टेलीग्राम पर जाइए और टेलीग्राम पर सारे लिंक दे रखे हैं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का लिंक है, उस पर जाइए और सारे लिंक आपको वहां मिल जाएंगे। आगे ऊपर नीचे करके देख लीजिए, सारे लिंक मिल जाएंगे, ठीक है। वही को आप टेलीग्राम को ज्वाइन भी हो जाइए। देखो यहां बात करने वाले हैं, पहला क्वेश्चन मोस्ट इंपोर्टेंट है, आप इसको आ, देखो ध्यान से सुन लो, ये क्वेश्चन बाहर नहीं जाएगा। 2022 के एग्जाम में 100% ये क्वेश्चन पूछे जाएंगे। और मैं आपसे वादा करता हूं कि एग्जाम से 2 दिन पहले मैं आपको 10 क्वेश्चन दूंगा जो आपके पेपर में आते होंगे, ठीक है। आप उन क्वेश्चनों को पढ़ के चले जाना, आपको फेल करने वाला कोई भी नहीं है। देखो यहाँ क्वेश्चन है फर्मी ऊर्जा किसे कहते हैं। फर्मी ऊर्जा ध्यान से देखो, फर्मी ऊर्जा किसे कहा जाता है, तो ये क्वेश्चन को रीड करो, फर्मी ऊर्जा की परिभाषा याद करेंगे, ठीक है। उसके बाद में आपसे पूछता है कि बॉन्ड जो बैंड सिद्धांत होता है, ठोसों के बैंड सिद्धांत की व्याख्या करो, इस प्रकार से आएगा केवल। और बैंड सिद्धांत मोस्ट इंपोर्टेंट है, ये इस क्वेश्चन को याद कर लेना, बॉन्ड, ठीक है, बैंड सिद्धांत के बारे में। उसके बाद में आता है चालक की परिभाषा, अचालक की परिभाषा और अर्धचालक की परिभाषा। ये तो आप सभी को पता होगा, ये तीनों की परिभाषा पूछी जाती है, अचालक की परिभाषा, चालक की परिभाषा और अर्धचालक की परिभाषा, ठीक है। श्रृंखला अभिक्रिया किसे कहा जाता है? श्रृंखला अभिक्रिया को हम चैन अभिक्रिया भी बोलते हैं, तो श्रृंखला अभिक्रिया के बारे में आपको याद कर लेना है, ठीक है। अल्फा 6 क्या होता है? अल्फा 6 के बारे में आप याद पढ़ेंगे, मोस्ट इंपोर्टेंट है अल्फा 6। क्रिस्टलों के सात समुदाय, देखो ये मोस्ट इंपोर्टेंट है, मोस्ट पे लगाना इसको, वेरी वेरी इंपोर्टेंट पे लगाना, वेरी वेरी इंपोर्टेंट है क्वेश्चन, मोस्ट इंपोर्टेंट की जिसे संध्या दी जाएगी। अब देखो यहां बोला गया है क्रिस्टलों के सात समुदाय, इनको सात समुदाय को हम डायमंड भी बोलते हैं, और डायमंड की संरचना या फिर गुण के बारे में पूछेगा, सात समुदायों की संरचना या फिर डायमंड की संरचना और गुण के बारे में याद कर लेना, ठीक है। त्रिविमीय जालक क्या होता है, इसको रट लेना, ये मोस्ट इंपोर्टेंट है त्रिविमीय जालक, ठीक है। उसके बाद में आता है आयन, देखो आयनिक या बंद क्रिस्टल किसे कहते हैं, आयनिक क्रिस्टल मोस्ट इंपोर्टेंट है, उनके गुण के बारे में याद करेंगे, ठीक है। और देखो क्रिस्टल के प्रकार आप जानते हैं, क्रिस्टल के कितने प्रकार होते हैं वो पढ़ेंगे, और क्रिस्टल जाल क्या है, जालक तल जिसे कहते हैं, उसके बारे में याद करेंगे, ठीक है। प्रभावी इलेक्ट्रॉन प्रभावी द्रव्यमान के बारे में देख लेना, ये मोस्ट इंपोर्टेंट है, ये क्वेश्चन बन चुका है, बहुत बार बना है। न्यूट्रॉन सूचांक, सूचक जो कहते हैं, ठीक है, जो न्यूट्रॉन सूचक होते हैं उसको छोड़ दीजिए।
नाभिक की संरचना पढ़ लेंगे, मोस्ट इंपोर्टेंट है। नाभिक के मूल गुण क्या होते हैं, बेसिक प्रॉपर्टी के बारे में पढ़ेंगे। नाभिक के मूल गुण क्या होते हैं और नाभिक की संरचना <coughs> दोनों को पढ़ेंगे अच्छे तरीके से, ये मोस्ट इंपोर्टेंट है। <coughs> समझ रहे हैं <coughs> बात बेटा? <coughs> खांसी आ गई थोड़ी, इसको ध्यान से देख लेंगे। उसके बाद में आता है ब्लॉक प्रमेय क्या होती है, आप इसको पढ़ेंगे। और द्रव्यमान क्षति के बारे में पढ़ेंगे, मोस्ट इंपोर्टेंट है। बंधन ऊर्जा की परिभाषा पढ़ेंगे, शॉर्ट में आपको देखना है सब कुछ। मौसले के सिद्धांत के बारे में, मौसले सिद्धांत एक होता है मौसले, एक होता है मैसोन सिद्धांत, दो सिद्धांत दे रखे हैं। मैं नीचे मौसले की बात करूंगा तो यहाँ बात करेंगे मोसेन सिद्धांत के बारे में, ठीक है। हो सके तो पढ़ लेना, मोसेन सिद्धांत सही है। और फिर देखो यह होता है प्राकृतिक रेडियोएक्टिवता किसे कहते हैं, प्राकृतिक रेडियो एक्टिवता किसे कहते हैं, ठीक है। रेडियो एक्टिवता, प्रोटीन, प्राकृतिक रेडियो एक्टिवता कैसे कहते हैं, ये आप पढ़ेंगे। ब्रैग नियम मोस्ट इंपोर्टेंट है, ब्रैग नियम पर टिप्पणी लिखना मोस्ट इंपोर्टेंट है। और नाभिक का बूंद बूंद मॉडल बहुत बहुत इंपोर्टेंट है, बूंद बूंद मॉडल बहुत ज्यादा पूछा जाता है, इसको मोस्ट पे लगाएंगे, ठीक है। गागर मुलर, जो मुलर गणित होता है इसके बारे में पढ़ेंगे, गागर जो गागर मुलर गणित के बारे में, ठीक है। और क्रिस्टल द्वारा एक्स किरण के विवर्तन लाओ विधि द्वारा किस प्रकार से होता है, आपसे पूछेगा कि क्रिस्ट जो क्रिस्टल द्वारा होता है, क्रिस्टल द्वारा एक्स किरण का जो विवर्तन होता है वो लाओ विधि द्वारा किस प्रकार से होता है, वो एक्स, एक्सप्लेन करो, आपसे ये पूछेगा। साथ ही साथ आपसे ये पूछता है कि जो वंडर वाल बॉन्ड होते हैं उसके बारे में पूछेगा, वंडर वाल बॉन्ड के बारे में, ठीक है। परमाणु, देखो परमाणु नाभिक के बारे में पूछेगा, परमाणु नाभिक क्या होते हैं, नाभिकीय बल के बारे में याद कर लेना, नाभिकीय बल की परिभाषा मोस्ट इंपोर्टेंट है, नाभिकीय विखंडन किसे कहते हैं इसको छोड़ देना, ठीक है। और देखो जालक कंपन के बारे में देख लेना, जालक कंपन क्या है, हॉल प्रभाव क्या होता है, हॉल इफेक्ट के बारे में देख लेना है। और बीटा किरणों के रेखीय स्पेक्ट्रम के अंतर रूपांतरण के बारे में देख लेना, ठीक है। और परम शून्य पर औसत मुक्त इलेक्ट्रॉन के ऊर्जा कितनी होती है उसके बारे में पूछ लेता है आपसे, ये हो सके तो पढ़ लेना, ना हो तो छोड़ देना। आपके गैस पेपर में जो जो क्वेश्चन मिल रहा है वो टिक लगा लेना, बाकी जो नहीं मिल रहा है उसको छोड़ देना है। नाभिकीय अभिक्रिया के क्षणक नियम क्या होते हैं आप इसको पढ़ेंगे। और नाभिकीय क्रिया का क्यू मान क्या होता है, अभी जो अभिक्रिया होती है नाभिकीय अभिक्रिया उसका क्यू वैल्यू क्या होती है वो आप देखेंगे। ये था 2022 में आने वाले क्वेश्चन। अब यहां से बाहर कुछ नहीं आएगा, इन क्वेश्चनों को रट लेना। मैं आपसे वादा करता हूं कि आपको फेल करने वाला कोई पैदा नहीं है यदि आप इन क्वेश्चनों को रट के चले जाते हैं। कोई भी दिक्कत आ रही है तो हमसे व्हाट्सअप नंबर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, आप हमसे पूछ सकते हैं। Thank you for watching this video, bye bye दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना।